नमस्कार आदा पाप देखरें ओन्रिकोर्ड मेरा भेंदर मेरा रोड के काशी मेरा परिशर इस्थित शाली भदरा ग्राम नामत की सोसाइटी जिसमें अशोका होस्पिटल आपको दिखाई दे रहा है इस अस्पताल में कल एक मा और नोजाज शीशू की मौत हो गई है परिशर ने आरोप लगाया है कि इस अस्पताल के लापरवाही के चलते और यहां के बद इंतिजामी के चलते यह मौत हुई है आईए हम आपको ले चलते हैं क्या कहना है पीडित का जिन्होंने अपनी बीवी और नोजाज शीशू को खो दिया है मेरी वाइप के मतलब दिन भी होने आड़ी थी तो एक दस दिन पहले की बात है उदर जाके मतलब बात किये सब चीज किये कि हां कितने क्या खर्चा आएगा कैसे क्या होगा तो उन्होंने खर्चा बता कची से जार उप्या लगेगा और बुक खोल के दिखाए कि मैं एक नए कई करवा के दिया हूँ मैं तो यह सानी आए हमारे पास में हर तरह के इंजाम है मसीने सब चीज है तो यह गुरवार की रात को छे बजे मतलब भरती किये उल्खो जो गएरा चड़ाय सब चीज किये और उसके बाद में सुपरवार को दुपहर के बाद में तो अलका दर्द आया यह बोला ठीक है और मतलब बढ़ने दो सामके वह लगवार चे साथ बजे तक मतलब ज्यादा हुआ तो यह बोले ठीक है अब भरती करूँगा मैं अंदर ले ले लेता हूँ तो आईशो में 12 एक बज़े आईशो में लेने के बाद में मतलब एक कि दिखाने लगे कि हाँ ऐसा है अब यह होगा है अब यह करके देता हूँ यह करके देता हूँ तो यह सब मतलब उधर पे बराबर नहीं किये लड़की मतलब पैदा हुई वो भी मतलब पैदा होते ही मर गई और उसके यहां से मतलब यह शाकू का निशान आया कटा हुआ है यहां से लेकर कटा हुआ मतलब निसान आया वो देखे उसको मैं पूछता रहा बच्चे भी पूछते रहे कि मतलब क्या बात हो बोले नहीं नहीं ठीक है कोई बात नहीं है सब नोर्मल है पहले बात तो इनके होस्पिटल का ऐसा हो रहा है कि उसमें अभी टायल कभी काम चला है वायर सब देखो चारों तरफ बिखरे पड़े हैं दूल मिट्टी एसा बाहर हो रही है एक रूम खाली पड़ा हुआ है बस उसे में मतलब किया कैसे क्या करते हैं फिर वह तो देखे मतलब किसी तरह से वह कर लिए पिर वहां से मतलब इनके हालत ज्यादा यह बताने रहें ना अंदर जाने दे रहे हैं कि नहीं अंदर नहीं जाना है यह थोड़ी देर के बाद में मतलब वह दो डाए बज़े के टेम में टूंगा यह फोन किया या कैसे किया टूंगा होस्पिटल से एंबुलेंस और तीन आदमी पहुंचे वहां पे दरवाजा यह अंदर से दर्वाजा ने खुले दर्वाजा ने खुले वह खड़े हुए 15-20 मिनट के बाद में अपिस चले गे तो युन्होंने क्या बोला कि एसा है कि मैं टूंगा होस्पिटल से मेरा आदमी है और मेरा पहचान है मेरी गाड़ी आ रही हो मेरी टीम आ रही है तो लड़ी प्राद में उन्होंने अचति रगए पैर मारा जा के तरवाजा में के तो सてनहीं जाने दीए फिर बात में अंदर बाहर बोलाया कि कि हमचे भाई ऐसा है कि हमतेchnी होसा पुछ रहा ँद्सक् समझत नहीं कि आ बहर कि आ था iो ərपानी दाक्टर कोन है और और मिनट पर नीचे जाके सिगरेट भी किया था और मतलब दुआ के इसमाइल आती सब चीज आती फिर बाद में लड़की ने जब उस्से में जाके देखा तो मतलब वो खतम हो चुकी था अंदर लड़की ने जो देखा वो क्या नजारा था और अंदर आप लोगों को जाने से क इतना पून पूरा भीखरा हुआ पड़ा था पिर आपको क्या पिर बताया गया कि मां और बच्ची जो है सीजोनों की देख हो गें कैसे बताया था नए यज बहुत कोशित करने के बाद में बताया ने फिर बाद में वो अपने आप से जब जाने कि यहां बग्द दोड़ सोरी में बचाने पाया किसी को और हुस्पीटल का ऐसा रंग देखो इस्टेम्ट जाके कि ऐसा कि जैसे लग रहा है कि गाई भाइस बांदने का मतलब हो है वायर सब बहार के लटके हुए है सबसी पूरा टायल भी लग रहा है धूल मिटी इतना एक वी रूम फाली है है लगता है कि यह हस्पीटल के लापरवाही थी लापरवाही करना को दवा की जड़ोत होती है तो जिसे आद में नीचे रासं की दुकान पे जाता है कि हमत्रत रुपया की चेनि दे दो पांच रुपया का ये दे दो अईसे वो दवा लेकर मतलब बार-बार भेज रहे हैं कि अर्चना पांड कि उनसे बात हुई थी पचीस जार के दिखाये कि देखा की देखायें कर दिया हूं और इसमें कोई परिसानी नहीं ने ओगाई थी उसे आप लोगोंने बुलाया था या उसका नहीं नहीं ना नहीं ने खुद बुलाया था और फिर मतलब वही जो बताया कि हाँ खड़े रहे आदा घंटा तक खड़े रहे दरवजा पिटते रहे लेकिन कोई आया नहीं बाद गेट ही नहीं खोला यह बोले कि एसा है कि अभी टूंगा हुस्पिटल से मेरा मतलब है जो है गाड़ी है और अपने टीम है वहां से टीम किसी की हो ठीक है किसी साथ में ऐसा नहीं होना चाहिए कज़ा मिलनी चाहिए को कोई गरीब हो या कोई भी हो अगर आई दा है तु सबके साथ में अईसे यह करें गी है यह उस्पिटल चनाने लाइक ही नहीं पिडित गोपाल के अगर हम माने तो बहुत ही संगीन आरोप इस अशो का अस्पताल पे लगाए गए है उनके मुताबिक जब डिलिवरी होने के बाद में काफी देर तक का दरवाजा नहीं खुला और उनके घरवालों को जब शंका उपस्तित हुई तब उन्होंने दरवाजा खोलने की कोशिश की लेकिन अस्पताल के लोगों ने दरवाजा खोलने नहीं दिया ओटी रूम का किसी तरह से जब वो अंदर ओटी रूम में जाते है तो उन्हें ओटी रूम में हर तरफ खुन ही खुन बिखरा हुआ दिखाई दिया साथ में जो नौजाच शिशुता उसके सर पर भी एक बलेट की धार का निशान दिखाई दिया यानि एक तरह सुने बताये के कटा हुआ निशानता उसके सर पर सीजरिंग कैसे हुई क्या यहाँ पर डॉक्टर ने लापरवाही बरती है और इस अस्पताल में जोब के रिनेविशन का काम जल रहा था तो क्यों यहाँ पर अस्पताल ने केवल पैसों की लालच में इस मरिश को भर दी किया आज मा और बच्चा दोनों भी इस दुनिया में नहीं है पिडित गोपाल ने मांग की है परशासंसे के उनके साथ में हुए इस अन्याय और इस डॉक्टर और इस अस्पताल के लापरवाही के चलते इन्हें कड़ी से कड़ी सजा दी जाए इस पुरे मामले में हमने हॉस्पिटल के संचालक से बात करने की कोशिश की लेकिन उन्होंने हमसे बात करने से इनकार कर दिया आशा करते हैं कि मिरा भाहिंदा शहर में ऐसे जितने भी लूट मार करने वाले जो डॉक्टर है या जो अस्पताल है उन पर परशासन कड़ी कारोई करें ताके मासूमों की जान जाने से बच सके इस पुरे मामले में हमारी आखीर तक नदर बने रहेगी कि परशासन क्या करता है मिरा भाहिंदर धन्यवाद